दोस्तों, CD का नाम तो आपने सुना ही होगा, जिसका यूज़ डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि ये छोटी सी डिवाइस जिसका नाम CD है, ये काम कैसे करती है और आखिर इस छोटी सी डिस्क में इतना सारा डेटा स्टोर कैसे हो जाता है? साथ ही हम जानेंगे कि CD, DVD और Blu-ray इन तीनों में क्या डिफरेंस होता है और लास्ट में हम जानेंगे कि आखिर क्यों CD, DVD मार्केट से गायब होती जा रही हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्हीं टॉपिक्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, CD की फुल फॉर्म होती है compact disc और ये एक ऑप्टिकल डिवाइस है। ऑप्टिकल डिवाइस मीन्स वो डिवाइस जिसमें डेटा को रीड और राइट करने के लिए लेजर लाइट या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे CD और रीडर के बीच में कोई भी फिजिकल कनेक्शन नहीं होता है। यहाँ पे जो भी काम होता है वो लाइट बीम से होता है। बात करें इसके कंपोनेंट की, तो बेसिकली CD में तीन कंपोनेंट होते हैं जिनसे मिलकर CD बनती है। तो सबसे नीचे होता है एक प्लास्टिक का बेस, जिसमें एक साइड में होता है लेबल जिसमें लिखा हुआ रहता है, और दूसरी साइड में लगी हुई होती है एक एल्यूमिनियम की फिल्म जो शाइनी पार्ट होता है और देखने में ये रेनबो टाइप का लगता है। एंड उसके ऊपर दोबारा से एक प्लास्टिक की कोटिंग होती है जिससे कि फिल्म पे कोई भी डैमेज ना हो। अब ऐसे में जो प्लास्टिक का बेस होता है वहाँ पे हम लेज़र की हेल्प से छोटे-छोटे सेक्शन बनाते हैं। तो जहाँ हम सेक्शन बनाते हैं वो एरिया थोड़ा सा दब जाता है और जहाँ हम सेक्शन नहीं बनाते हैं वो एरिया फ्लैट रह जाता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि CD डिजिटल फॉर्मेट में काम करती है, तो ऐसे में हमारे पास जो एनालॉग डेटा है उसे हम डिजिटल में कन्वर्ट करते हैं। इसके बाद हमने लेज़र की हेल्प से CD में जो छोटे-छोटे सेक्शन बनाए थे वो निकाल लिए। अब इन्हीं सेक्शन में डेटा स्फेरिकल फॉर्म में स्टार्ट से लेके एंड तक स्टोर कर दिया गया और उसके बाद लगाई ऊपर से एक एल्यूमिनियम की फिल्म और एंड में प्लास्टिक कोटिंग की लेयर लगा के CD को तैयार कर दिया गया। बट अब क्वेश्चन ये आता है कि रीडर कैसे काम करता है। तो जब हम CD को प्लेयर में लगाते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि CD घूमती है, तो उस प्लेयर के अंदर रेड लेजर होती है और रीडर लेजर को CD की तरफ थ्रो करता है और जब रेड लेजर एल्यूमिनियम फिल्म के थ्रू ऊपर से टकराकर वापस नीचे रिफ्लेक्ट होती है तब रीडर डेटा को रीड करता है और उसके बाद यूजर डेटा को सुन या देख पाता है। बट ये जो CD थी इनमें काफ़ी ज़्यादा बाउंडेशन थी, जैसा कि CD के शुरुआती दौर में था कि जो भी CD के अंदर का डेटा था उसे इरेज नहीं किया जा सकता था और ना ही रिक्रिएट किया जा सकता था। एंड इनमें आप सिर्फ 700 MB तक ही डेटा स्टोर कर सकते थे। इसके बाद आती है DVD। DVD को इसका अपडेट वर्जन भी कह सकते हैं। DVD का मतलब होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। अब इसका जो स्ट्रक्चर और प्रोसेस होता है वो भी ऑलमोस्ट CD की तरह ही होता है।
इसमें भी सरफेस पे डेटा स्टोर होता है और रेड लेजर के थ्रू डेटा रीड किया जाता है। लेकिन CD और DVD में जो मेन डिफरेंस है, वो यह है कि CD में जहां आपको 700 MB स्टोरेज कैपेसिटी मिलती है तो वहीं DVD में आपको ऑलमोस्ट 5 GB तक की डेटा स्टोरेज कैपेसिटी मिल जाती है। और CD के कंपैरिजन में DVD की स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे स्पीड से मतलब ये है कि जब आप कंप्यूटर से कोई भी डेटा CD में ट्रांसफ़र करते हो तो कुछ टाइम लगता है। लेकिन अगर आप CD की जगह DVD यूज़ करोगे तो डेटा ज़्यादा जल्दी ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो इसलिए DVD की स्पीड CD के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब आती है ब्लू रे डिस्क। तो CD का अपडेट वर्जन था DVD, उसी तरह DVD का भी अपडेट वर्जन है ब्लू रे डिस्क। जो ब्लू रे डिस्क है उसकी स्पीड CD और DVD दोनों से बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। जहां हम CD में 700 MB और DVD में ऑलमोस्ट 5 GB data store कर सकते हैं, तो वहीं ब्लू रे में हम ऑलमोस्ट 25 GB स्टोरेज कैपेसिटी मिल जाती है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि CD और DVD में जो डेटा रीड किया जाता था वो रेड लेजर के थ्रू किया जाता था, बट ब्लू रे में डेटा को रीड करने के लिए ब्लू रेज का यूज किया जाता है। और अब बात करते हैं लास्ट पॉइंट की कि आखिर CD और DVD मार्केट से क्यों गायब होती जा रही हैं। तो इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इन सब की जगह पेन ड्राइव ने ले लिया है। पेन ड्राइव साइज में छोटी होती है और इनसे ज़्यादा डेटा स्टोर करके रख सकती है, इसलिए यही रीज़न है कि CD और DVD मार्केट से गायब होती जा रही हैं। आई होप गाइस अब आपको क्लियर हो गया होगा कि CD, DVD और ब्लू रे डिस्क में क्या डिफरेंस है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.